Welcome back to my YouTube channel mechanical vitamin. Mechanical vitamin में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों की जैसा कि मैंने कम्युनिटी पेज पे पूछा था, जनरल साइंस के ऊपर सबसे ज़्यादा वोटिंग आया था, so I have bring another MCQ series ताकि आप लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन हो सके, एक फास्ट ट्रैक स्पीड में चीज़ें कवर अप हो सकें। आज हम लोग मेनली डिस्कस करेंगे फिजिक्स को। आज फिजिक्स के लगभग 50 प्लस क्वेश्चंस को आज कंसिडर करेंगे और कल मैं लेकर के आऊँगा आप लोगों के लिए chemistry and then after that biology. So 50-50 questions के लूप में हम लोग जनरल साइंस को कवर करते रहेंगे और फिर वो ऑन एन एवरेज आपका 10,000 क्वेश्चंस के ऊपर तक ले जाने की मैं कोशिश करूँगा, वरना 1000 प्लस तो क्वेश्चंस मैं करा ही दूँगा, that I can guarantee. Okay, so जो लोग भी मेरे चैनल से नए नए जुड़े हैं प्लीज़ मेक श्योर करिए कि you need to subscribe it, ठीक है। If you want me any, any other topic you want to get it done, then please comment it down. जो भी टॉपिक हो, जो भी आप लोग चाहते हो, जैसा भी टॉपिक आप लोग चाहते हो, कमेंट करिए। कमेंट करके मुझे बताइए कि what else do you need, what else do you want, what are your needs, जी कहाँ पर आप फंस रहे हैं, कहाँ पर आपको दिक्कत आ रही है। चलिए शुरू करते हैं without any, uh, delay. It's general science MCQ part 3। I hope आप लोगों ने पार्ट 1 और पार्ट 2 देख चुका होगा, देख चुके होंगे। अगर पार्ट 1 और पार्ट 2 नहीं देखें प्लीज़ मेक श्योर करिए कि पार्ट 1 और पार्ट 2 दोनों देख लीजिए, because that, that will be, you know, that will be a, very very crucial for you and for your preparation also. So let's begin. A person is standing in front of a wall and makes a sound. What should be the normal minimum distance between the person and the wall so that the person hears echo? मतलब क्या हो गया कि एक आदमी है और एक वॉल है, इस वॉल के बीच में कितनी दूरी होनी चाहिए ताकि उस पर्सन को इको सुनाई दे। इको मतलब क्या हो गया? इको मतलब ये हो गया जो भी ये चिल्लाए वो वापस से रिफ्लेक्ट होकर के इसके कानों में पड़े, ये होता है इको। सो, इसका एक स्टैंडर्ड, uh, वैल्यू है, that is your 17 metre. ये वैल्यू आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। The value is 17 metre. Which among the following has the lowest frequency range? The correct answer is lowest frequency range किसका है? Lowest frequency range L band का है। ये L band, U band, S band, X band, ये सब होता क्या है? ये फ्रीक्वेंसी रेंजेस होते हैं, जहाँ पर एल बैंड का आपका होता है 1 टू 2 गीगा हर्ट्स, एस बैंड का आपका होता है 2 to 4 gigahertz, 1 to 2 and 2 to 4 gigahertz. C band का होता है आप लोगों का 4 gigahertz to 8 gigahertz and X band का होता है 8 टू 12, 8 टू 12 गीगा हर्ट्स, ठीक है। सो सबसे ज़्यादा कम किसका है? एल बैंड का। L band has the lowest frequency. और सबसे ज़्यादा अगर किस बैंड की फ्रीक्वेंसी के बारे में अगर बात करेंगे सो वो होता है आपका, uh, you know, uh, W band. W band has the maximum, uh, frequency range, but L इन सब में से अगर मैक्सिमम पूछ लेता तो किसका होता है? ऑब्वियस सी बात है एक्स बैंड का होता।
How does the isotope of hydro, uh, isotope of iodine, iodine 135 plays an important role in nuclear power generation? Now, nuclear power generation में, um, आयोडीन के आइसोटोप का क्या काम होता है, आइसोटोप का मतलब क्या होता है, दिस इज आइसोटोप क्या होता है, ये सब के बारे में अगर नहीं जानते हैं सो कभी मैं अगर डिटेल में केमिस्ट्री को डील करूँगा तब मैं आपको उसके बारे में बता दूँगा, ठीक है। तब तक के लिए आइसोटोप जान लीजिए, which has same mass number, उनके मास नंबर सेम होता है बट एटॉमिक नंबर डिफरेंट होता है, ठीक है, सेम ही होता है। आयोडीन होते हैं, आयोडीन के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं, अगर जो लोग अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं उन लोगों के लिए मैं बता रहा हूँ। सो ऑप्शन देखते हैं, it is a, it is used as fuel supplement in some of the modern nuclear reactor. It is a by product of nuclear reaction which kills the neutron and this inhibits the power formation. It is a moderator used actively in, um, nuclear reactor. It is an experimental substance, nuclear fusion. So देखिए, अगर आप थोड़ा सा भी हल्का फुल्का भी जानते हैं तो न्यूक्लियर फ्यूजन के केस में आपको कोई आयोडीन वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती। सो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है that is your, it is a by product of nuclear reaction. ये न्यूक्लियर रिएक्शन के साथ में जनरेट होता है and it kills the neutron, मतलब जो न्यूट्रॉन जो बम्बार्डमेंट के लिए रहता है, जैसे कि क्या होता है, यू हैव वन न्यूट्रॉन और आपके पास एक पूरा एटम है यूरेनियम 235, इस न्यूट्रॉन के इस पर हिट करेंगे, एक इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन जो जनरेट होगा उसको वापस से हिट करेंगे। ये this is the process of you know, uh, your nuclear fusion. इसी के केस में, न्यूक्लियर रिएक्शन के केस में ही, uh, ये न्यूट्रॉन को ख़त्म करने का काम करता है कौन, आपका आयोडीन, और ये बाई प्रोडक्ट की तरह काम करता है। Next, which of the following, uh, which of the following property of the matter is studied in rheology? Rheology is related with viscosity. Now what is viscosity? Viscosity की अगर हम लोग बात करें, विस्कोसिटी होता है कि फ्रिक्शन इन फ्लूइड। अगर बेसिक नॉलेज जाननी है तो केवल और केवल यही जाननी है, फ्रिक्शन इन फ्लूइड मतलब क्या हो गया कि आप एक इंक्लाइन प्लेन लीजिए, सॉरी फॉर दिस, आप एक इंक्लाइन प्लेन लीजिए, वहाँ पर आप दो बूंद गिराइए, एक मिल्क की गिराइए, एक हनी की गिराइए। सो हनी का जो, जो ड्रॉप रहेगा वो नीचे लेट में पहुंचेगा, बल्कि मिल्क का जो ड्रॉप रहेगा वो बहुत जल्दी पहुँच जाएगा। The reason behind this is viscosity. Viscosity मतलब आप समझ सकते हैं कि कितना फ्रिक्शन है लेयर्स के बीच का, फ्लूइड के लेयर्स के बीच का, और इनकी स्टडी को क्या कहते हैं, रियोलॉजी कहते हैं। Now fermi is a unit of, sorry for this, it is fermi. Fermi is unit of which of one of the following? The correct answer is length. Micro fermi, fermi में मेजर होते हैं लेंथ वगैरह, ठीक है। Which among the following waves are used to used in gemstone industry to change white topaz into blue topaz? मतलब वाइट टोपाज को ब्लू टोपाज में अगर कन्वर्ट करना है तो कौन सा यूज़ करते हैं? हम लोग यूज़ करते हैं गामा रेज यूज़ करते हैं। This has been asked in 2014 one of the SSC examination, I think so. So this is very very important for your CGPDTM exam also. Okay, so this is your, uh, gamma rays. The correct answer will be gamma rays.
Which among the following waves are most commonly used in night vision devices? Night vision devices में कौन सा वेव यूज होता है? देखिए microwaves, infrared, ultraviolet and radio waves. Radio waves are generally used for communication itself, ये कम्युनिकेशन के काम में आते हैं। अल्ट्रावायलेट वेव जो रहती है ये आपका you know it's related with reflection and all, all those phenomena जहाँ से हम लोग देख सकते हैं एंड ऑल एंड ऑल, जो सन से आता है वगैरह वगैरह, ये सब जो प्रोसेस होता है। But infrared waves are those waves which are generated by the temperature. So जो भी एक बॉडी का टेम्परेचर रहता है उस टेम्परेचर को डिटेक्ट करके हम लोग, uh, नाइट विजन, uh, डिवाइसेस तैयार कर सकते हैं, ताकि क्योंकि one human being can not hide its own body temperature, body temperature वो कम नहीं कर सकता, और इसी बॉडी टेम्परेचर को पता लगा लेता है कौन सा, infrared waves. Next, which among the following strictly works on the principle of dipole movement of the water molecule? Dipole movement of the water molecule ये होता है, करेक्ट आंसर इसका होता है माइक्रोवेव ओवन। डाइपोल मूवमेंट क्या होता है, कैसे होता है, इसके बारे में आप लोग स्टडी करिएगा। अगर आप चाहते हैं कि ये सब जो बेसिक डेफिनेशन है ये सभी मैं लेक्चर में इंक्लूड करूँ, प्लीज़ मेक श्योर करिए कि आप कमेंट करिए। जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे तब तक मुझे पता नहीं लगेगा कि आप लोग चाहते क्या हैं। आप लोगों का कमेंट ही मेरे लिए एक फीडबैक की तरह काम करता है। Next, 1 torr is equal to not torr, torr is a unit of pressure, torr is a unit of pressure. Okay, so this 1 torr is equal to how many mm of mercury? The correct answer is 1 mm. 1 mm of mercury is equals to 1 torr. Svedberg unit is, uh, sorry for this 39, I have copied it from some, uh, of the previous paper, so for sorry for this 39 number. So Swed-, Svedberg unit is a unit of, Svedberg unit is a unit of, the correct answer is time. The correct answer will be time. Time की यूनिट एक और होती है, वो होती है स्वेडबर्ग यूनिट। ये जनरली आपका स्पेस वगैरह में ज़्यादा यूज़ होता है, स्पेस वगैरह में ज़्यादा यूज़ होता है। Now which, uh, among the following are used in computer, uh, tomography, that is CT scan. CT scan के केसेस में हम लोग जनरली कौन से यूज़ करते हैं, हम लोग एक्सरे यूज़ करते हैं। बट ये एक्सरे कैसा रहता है, ये मतलब फुल बॉडी चेकअप के लिए होता है सीटी स्कैन एंड ऑल। एक पर्टिकुलर एरिया के साथ में फुल बॉडी भी चेकअप होती है सीटी स्कैन में। Now what is the normal temperature of human being on Kelvin scale? देखिए नॉर्मल ह्यूमन बीइंग का जो टेम्परेचर होता है that is around 27 degree Celsius. और अगर हम लोग को डिग्री सेल्सियस को केल्विन में अगर कन्वर्ट करना है तो हम लोग डिग्री सेल्सियस में प्लस ऐड करते हैं 273। अगर हम लोग 273 इसमें ऐड कर देंगे, 273 plus 27, it will be going to be 310. Sorry for this, yes, it will be going to be 310. So the correct answer will be 310. I hope ये चीज़ समझ में आएगा। कभी भी आपको डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करना है सो डिग्री सेल्सियस में आप 273 को ऐड कर देंगे तो आपका केल्विन वैल्यू आ जाएगी।
Which of the following is an instrument for measuring electrical charge or electrical potential? The correct answer is, <clears throat> the correct answer will be electrometer. Measuring ch-, charge और इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल, चार्ज भी इंक्लूडेड है और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल भी इंक्लूडेड है। देखिए मेनी डिवाइसेस, डिवाइसेस उनके यूज़ कहाँ कहाँ होते हैं, these are, these have been asked in many of the different examination. So ये आपके लिए बहुत ज़्यादा important पड़ जाते हैं, किस फिनोमिना पे वर्क करते हैं, क्या मेजर करते हैं, कैसे वर्क करते हैं, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा important हो जाती हैं आपके कोई भी जो exam जिसमें GENERAL SCIENCE इंक्लूडेड होता है उसमें। सो अगर आप चाहते हैं कि ऐसे क्वेश्चंस भी मैं लेकर के आऊँ या ऐसे पूरी सीरीज़ लेकर के आऊँ जहाँ पर मैं अलग तरीके से बता दूँ कि इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस कौन-कौन से क्या-क्या मेजर करते हैं, प्लीज़ मेक श्योर करिए, कमेंट करिए। Next, VIBGYOR, that is violet, indigo, blue, green, yellow, orange are the rainbow colours in which of the following order. ये जो, अ, विबग्योर है, विबग्योर किस ऑर्डर में है? This is in increasing wavelength order. सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसका रहेगा? वायलेट का, देन इंडिगो का, देन ब्लू का, देन ग्रीन का, देन येलो का, देन ऑरेंज का एंड देन रेड का। इंक्रीजिंग वेवलेंथ। तो सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसका रहेगा? सबसे ज़्यादा, सॉरी, सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसका रहेगा? रेड का। इसीलिए रेड कार या रेड सायरन हम लोग को बहुत ज़्यादा दूर से दिख जाता है, इसीलिए रेड सायरन हम लोग को बहुत ज़्यादा दूर से दिख जाता है। Next, which among the following is known for F B T R, that is fast breeder, uh, reactor. Fast breeder जो रिएक्टर हमारे इंडिया में इन सब में से कहाँ पर है? The correct answer will be your Kalpakkam. Kalpakkam में, uh, आपका यू नो कलपक्कम में एक जो न्यूक्लियर, uh, फैसिलिटी अवेलेबल है वो रशिया के उससे भी बनी है, रशिया की सहायता से भी बनी है। So, uh, it was in the news and it is in the news. This is from I think so 2012, uh, questions of SSC, I think so. Which of the following waves can be used to measure the speed of approaching car? Approaching car की स्पीड को पता लगाने के लिए हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं? We can use the radio waves. Radio waves, जैस-, जैसा कि मैंने कहा कि रेडियो वेव्स कम्युनिकेशन के लिए भी यूज़ होता है, but it can also be used for measuring speed of an approaching car. Steam at 100 degree centigrade causes more severe burn than of the following phenomena. So 100 degree पर जो स्टीम रहती है वो बहुत ज़्यादा आपको नुकसान पहुंचा सकती है, लेकिन पानी इतने पर नहीं पहुंचाता, 100 डिग्री पर उतना नुकसान नहीं पहुंचाता। क्यों? क्योंकि उसके पास क्या होता है, उसके पास लेटेंट हीट होता है। देखिए यहाँ पर दो तरीके की हीट है, एक स्पेसिफिक हीट है, एक लेटेंट हीट है। स्पेसिफिक हीट वो हीट होती है जहाँ पर आप मतलब एक पर्टिकुलर टेम्परेचर, टेम्परेचर चेंज होता है। मान लीजिए, लेट अस कंसिडर, मान लीजिए आपका वाटर है, इसको थोड़ा डिटेल में बता दूँ। मान लीजिए आपका वाटर है 2 डिग्री सेल्सियस पे और आपका एनवायरनमेंट है वो है 23 डिग्री सेल्सियस पे। सो सबसे पहले क्या होगा, माइनस टू डिग्री सेल्सियस पे लिक्विड का, अ, जो फेज रहेगा वो आइस के फॉर्मेट में रहेगा, so it will be going to be solid. और टू डिग्री से वो किस पर आएगा, ज़ीरो डिग्री पर आएगा, और ये ज़ीरो डिग्री पर भी वो सॉलिड रहेगा। इसी ज़ीरो डिग्री पर फिर वो ज़ीरो डिग्री लिक्विड में कन्वर्ट होगा, and after this it is going to be converted into twenty three degree Celsius liquid. अब यहाँ पर जहाँ पर कोई टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ है बट फेज चेंज हुआ है, such type of heat is called as your latent heat. Such type of heat is called as your latent heat. Okay, और ये जो सॉलिड टू सॉलिड मतलब जहाँ पर टेम्परेचर चेंज हो रहा है साथ में फेज चेंज भी हो रहा है, this is a part of specific heat. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। Now the helium atom, uh, that have lost two electrons are called, the helium atom which have lost two electrons are called alpha rays. ये अल्फा रेज क्या होती है, बीटा रेज क्या होती है, गामा रेज क्या होती है, अगर आप चाहते हैं तो मैं इसके बारे में एक वीडियो लेकर के आऊँगा। It is, it will be going to be very very short, बहुत शॉर्ट रहेगा बट टू द पॉइंट रहेगा, ठीक है। अगर चाहते हैं तो कमेंट करिए, वापस से मैं यही कहूँगा क्योंकि आप लोग कमेंट्स नहीं आते हैं, so I don't get it कि भैया आप लोग चाहते क्या हो, how in what way do you expect me to give a lecture, ठीक है। आप कमेंट करते हैं, it, it will be going to be a guiding post for me. So, uh, what is the next question, what is the approximate height of a geostationary satellite? Now geostationary satellite जहाँ पर पोजीशन रहता है वो it's around 15,000 kilometres. The ideal fluid which is a hypothetical fluid, देखिए कोई भी चीज़ जो आइडियल होती है वो हाइपोथेटिकली रहती है, शुड कंटेन, ये कहाँ का फ्लूइड मैकेनिक्स का क्वेश्चन जो आपका इलेवंथ क्लास में है, फ्लूइड मैकेनिक्स का एक पोर्शन है, वहाँ पर देखिए अगर आइडियल फ्लूइड की बात होती है, आइडियल फ्लूइड एक ऐसा फ्लूइड होता है जिसके पास कोई विस्कोसिटी नहीं होती and it has zero compressibility. Zero viscosity मतलब विस्कोसिटी के बारे में मैंने बताया कि क्या उसके अंदर कोई फ्रिक्शन नहीं रहेगा, लेयर्स के बीच में आपस में कोई फ्रिक्शन नहीं रहेगा। कंप्रेसिबिलिटी मतलब, अ, मतलब उसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा कंप्रेस होने या ना होने से, ठीक है, कोई एबिलिटी ही नहीं रहेगी कंप्रेस होने की, ऐसा करके आप समझ सकते हैं। <clears throat> The value of acceleration due to gravity is, ये सबसे important क्वेश्चन है, this has been asked many many times, मतलब एक दो बार नहीं काफ़ी बार पूछा गया है ये, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में, CGPDTM के exam में बहुत पहले और साथ में कई और exam में भी पूछा जा चुका है ये। So the value of acceleration due to gravity is going to be minimum at equator and maximum at poles. ये क्यों होता है, कैसे होता है, ये अभी नहीं डिस्कस करेंगे because it, it will take a lot of time, okay. But याद रखिएगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होती है, मिनिमम इक्वेटर पे होती है, मैक्सिमम कहाँ पर होती है, पोल पे होती है। Now calorie is a unit of energy, calorie is a unit of energy, और ये किसके इक्वल में होती है, ये होती है 4.2 जूल के बराबर, 4.2 जूल के बराबर। Next, when ozone is heated its volume will, जब भी ओजोन, ओजोन का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, ओ थ्री, ओ थ्री को अगर मैं हीट करूंगा तो क्या उसका वॉल्यूम में क्या होगा, वॉल्यूम रिमेन्स अनचेंज्ड, वॉल्यूम जैसा था वैसा ही रहेगा। Next, what is the name of India's first nuclear reactor? ये बहुत important क्वेश्चन है, ये जीके और जीएस मतलब जनरल साइंस और जनरल नॉलेज दोनों से संबंधित है, so it is also important. पहला न्यूक्लियर रिएक्टर इंडिया, इंडिया का कौन सा था, that was Apsara.
Which among the following lens is used to correct presbyopia? Now this presbyopia is a, uh, disease in which आपको दोनों नहीं दिखता, मतलब पास के भी नहीं दिखेगा और दूर का भी नहीं दिखेगा। सो, यहाँ पर आप या तो कॉन्वेक्स यूज़ करें या तो कॉन्केव यूज़ करें, बट ऐसे केसेस के लिए प्रेसबायोपिया के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, बाईफोकल यूज़ करते हैं। हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हम लोग बाईफोकल, uh, लेंसेज यूज़ करते हैं। Okay, next, which of the following can be measure with anemometer? Anemometer की मदद से हम लोग क्या मेजर कर सकते हैं? The correct answer is going to be wind velocity. Which among the following is also known as dog star? इनमें से कौन सा डॉग स्टार है? The Sirius, uh, Sirius is also known as dog star. Sirius is also known as dog star. The power of lens is measured in diopters. आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। यही होता है GENERAL SCIENCE में। GENERAL SCIENCE में क्या होता है, लोग बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल की ची-, चीज़ें पढ़ते हैं, पर जो बेसिक के जो छोटे-छोटे क्वेश्चन रहते हैं उसको मिस कर जाते हैं। और उन्हीं चीज़ों को मैं ध्यान रखने के लिए ये सारी सीरीज़ लेकर के आ रहा हूँ, ताकि you know आपके छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट भी कवर हो सकें और आप लोग को पता लग सके कि, अ, चीज़ें कैसे कैसे पूछी जा चुकी है। और इस सीरीज़ में मैं जो कुछ भी लेकर के आया हूँ ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है किसी ना किसी एग्जाम्स के, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है, जब आप एक ओवरऑल स्ट्रेटेजिक तरीके से पढ़ाई करते हैं और उसके साथ तैयारी करते हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस उतनी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Power of lens is, uh, is, um, measured in diopters. Next, diamond ring occurs in which type of solar eclipse? Diamond ring जैसा एक फॉर्म होता है, मतलब ऐसे, अ, एक ऐसे रहता है और पीछे जो आपका पोर्शन रहता है वहाँ पर एक डायमंड रिंग जैसा फॉर्म होता है। ये कब होता है? ये होता है आपका टोटल, टोटल सोलर एक्लिप्स के दौरान में, जब पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है तब जा करके होता है। During lunar eclipse the visible red colour, जो रेड कलर होता है वो क्यों दिखता है? That is because of diffraction, to be very honest, diffraction की वजह से। But actual answer will be dust in moon, sorry dust in earth atmosphere, dust in earth atmosphere. और इसी की वजह से स्कैटरिंग फिनोमेना होता है, क्योंकि जो डस्ट पार्टिकल्स रहते हैं वो क्या करते हैं, स्कैटर कर देते हैं। तो जिसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा रहती है वो सबसे ज़्यादा स्कैटर हो जाता है, इसीलिए रेड कलर दिखता है। Who among the following coined the term cosmic ray? The correct answer is Robert Millikan is the scientist who coined the term cosmic rays. Ultrasound, which is the upper limit of human hearing, is characterized by which of the following frequency? जो मतलब अल-, अ, म-, मतलब जो बहुत ज़्यादा तेज जो सुनाई देने की जो बहुत ज़्यादा क्षमता होती है, जो मैक्सिमम होता है वो कब रहता है? वो मैक्सिमम रहता है अबव ट्वेंटी किलो हर्ट्ज में इंसान को सुनाई देना बंद कर जाएगा, उसके कान के पर्दे फट सकते हैं। Parallax of 1 arc second is a unit of which of the following? Parallax of, uh, <clears throat> parallax of 1 arc second is a unit of length. The correct answer is length. So parsec एक तरीके का यूनिट है लेंथ को मेजर करने के लिए, और ये वापस से यूज होता है आपका स्पेस में क्या मेजर करने के लिए, एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस मेजर करने के लिए, एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस मेजर करने के लिए, ठीक है। इसका जो parallax of one arc second जो होता है ये this is equal to thirty one trillion kilometre, thirty one trillion kilometre, K M kilometre, thirty one trillion kilometre के बराबर होता है। Which of the following is in action of process of liquid rising in a syringe when the piston is pulled up? The correct answer is going to be your atmospheric pressure. Atmospheric pressure मतलब क्या हो गया, एक सीरिंज है, उस सीरिंज में जो पिस्टन को जब हम लोग ऊपर की ओर खींचते हैं सो लिक्विड उसमें उसके अंदर घुसने लगता है, लिक्विड उसके अंदर फ्लो होने लगता है। क्यों? Because of atmospheric pressure. क्यों? क्योंकि क्या होता है कि यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा होता है, लेकिन आप बाहर से फोर्स खींच रहे हो तो साथ में एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ से दबाव डालता है, इसकी वजह से सारा का सारा लिक्विड जो रहता है वो अंदर की ओर चला जाता है। That is the reason for atmospheric pressure. Who among the following is the chairman of Council of Scientific Research Industrial, um, मतलब सी एस आई आर के कौन, uh, मतलब चेयरमैन रहते हैं? हमेशा प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ही चेयरमैन रहेंगे सी एस आई आर के। ऐसे प्राइम मिनिस्टर के अं-, अंदर में ही बहुत सारी और ज़्यादा डिपार्टमेंट्स आते हैं जहाँ पर आपको जानना ज़रूरी है एज अ जनरल नॉलेज के तौर पे, एज एन इंडियन सिटीज़न के हिसाब से आपको पता होना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कहाँ कहाँ के चेयरपर्सन रहते हैं, किस किस डिपार्टमेंट को संभालते हैं। Next, Phobos and Deimos are the natural satellite of which of the following planet. ये पूछा जाने की इस बार भी पॉसिबिलिटी है क्योंकि मार्स पे काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोरेशन वगैरह चला है, so the correct answer is Mars. मैंने क्योंकि पहले ही बता दिया एक्सप्लेनेशन में ही, बट हाँ मार्स पे, मार्स के दो आपको नेचुरल सैटेलाइट पर पता होना चाहिए, that is Phobos and Deimos. Which among the following scientist is known for laws of planetary motion? Planetary motion के लिए सबसे ज़्यादा जो लॉ है आया है वो दिया है केपलर जी ने। Kepler is the correct answer for this particular question. देखिए मैं स्पीड में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग mcq, अ, देख लीजिए, पॉज कर लीजिए, अगर नहीं समझ में आ रहा है या मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा लग रही है तो उसके लिए भी कमेंट करें कि मैं बहुत स्पीड में बोल रहा हूँ। बट मेरा काम सीधा ये है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर अप करा सकूँ बहुत कम समय में, इसलिए जहाँ कहीं भी एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत पड़ रही है मैं वहाँ पर एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ। Next, thin lamination is used in transformer to reduce eddy current losses. The correct answer is eddy current losses. Eddy current losses क्या होते हैं? एडी करंट एक ऐसे टाइप के करंट होते हैं जो कुछ इस तरीके के लूप्स को फॉर्म कर देते हैं, जो कुछ इस तरीके के लूप्स को फॉर्म कर देते हैं। सो लैमिनेशन जो लगाया जाता है वो एडी करंट लॉसेस को प्रिवेंट करने के लिए लगाया जाता है, ठीक है। Albert Einstein was awarded for, this is very very important, वापस से मैं कहूँगा ये बहुत बार पूछा गया है, ये हिमाचल प्रदेश के पीएससी में पूछा गया है, यूपीपीएससी में भी पूछा गया है, ठीक है। साथ में आपके जो, अ, और भी जो आपके स्टेट गवर्नमेंट के exam रहते हैं उसमें भी पूछा गया है, एसएससी में भी पूछा गया है, इवन एसएसबी में भी पूछा गया है। सो बहुत सारे exam है जहाँ पर ये चीज़ पूछी गई है। पूछा क्या गया, Albert Einstein was awarded Nobel Prize for his path breaking research and formulation of the तो इसमें से कौन सा है जिसकी वजह से अल्बर्ट आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज मिला है? So the correct answer will be, बहुत लोग लगा करके आ जाते हैं theory of relativity, but that is wrong. The correct answer is laws of photo electric effect, laws of photo electric effect. इसके लिए अल्बर्ट आइंस्टाइन को, अ, नोबेल प्राइज मिला था। ओके, इस बात को याद रखिएगा, this is very very important, इस बात को याद रखिएगा। Bernoulli principle is based on which of the following? The correct answer is conservation of energy. Conservation of energy मतलब क्या हो गया कि एक मतलब ये बर्नौली प्रिंसिपल जनरली कहाँ लगता है? ये फ्लूइड में लगता है। जनरली कहाँ लगेगा? फ्लूइड में लगता है। इस फ्लूइड में क्या होता है कि जितनी एनर्जी के साथ वो फ्लूइड ब-, अंदर की ओर आ रहा है उसी एनर्जी के साथ वो बाहर की ओर जाएगा। ठीक है, सो इसका जो प्रिंसिपल होता है वो स्टेट करता है कि अगर कोई स्टडी फ्लो है तो sum of all energy in a fluid जो कि एक स्ट्रीम लाइन के अलॉन्ग रहता है वो हर एक पॉइंट पर सेम रहता है। स्ट्रीम लाइन वगैरह क्या होता है क्या नहीं होता है ये मतलब बाद में जानेंगे, पर अभी के लिए बस इतना जानिए, एनर्जी जो इन होती है वही आउट होती है for the case of Bernoulli principle. Heat given by a body to which gives is raised by temperature by 1 degree Celsius is known as, मतलब heat given to a body which raises its temperature by 1 degree Celsius is known as specific heat. देखिए Q is equals to M C D T. dt is your change in temperature, M is your mass, Q is your heat and C is your specific heat. Now this C can be written as Q upon M dt. So अगर स्पेसिफिक हीट की डेफिनेशन देखेंगे, जो वन, वन मतलब कि 1 किलो जूल की हीट पैदा करे विथ अ डिफरेंस ऑफ मतलब 1 डिग्री सेल्सियस का अगर डिफरेंस है तो जो हीट वो जनरेट करता है उसी हीट को मैं क्या कहूँगा, स्पेसिफिक हीट कहूँगा। सॉरी फॉर दैट। जो 1 डिग्री सेल्सियस के चेंज में, डी टी के 1 डिग्री चेंज में जो भी वो हीट जनरेट करता है that is called as your specific heat. A myopia person has a power of 1.25 diopter. The total, uh, the if the local length of the, sorry, local, it will be focal length. What is the focal length and the nature of its lens? Now focal length and its nature of the lens के बारे में अगर बात करेंगे तो देखिए सिंपल सा है, आपको क्या दे रखा है, पावर दे रखा है। F focal length will be always be equal to 1 upon D. 1 upon D मतलब 1 अपॉन पावर कह लीजिए, या डायप्टर में पी कह सकते हैं या ऐसे कह सकते हैं। So it is going to be 100 upon 125। इसको अगर सॉल्व करेंगे this is going to be 25 and, uh, 4 से तो डिवाइड होगा नहीं, 20, this is going to be 25 and so 25 से अगर करेंगे तो यू नो ये हो जाता है 25 4 सा, एक सेकंड, हाँ ओके, सो 25 से अगर डिवाइड करेंगे so this is going to be 4 and 25 से अगर इसको डिवाइड करेंगे सो ये हो जाएगा आपका 5, 4 बाई 5 आता है, which is approximately equal to 0.8, sorry for this, which is approximately equal to 0.8। ये 0.8 जिसमें आया है द यूनिट इज योर मीटर। इसमें पू-, किसमें पूछा गया, सेंटीमीटर पूछा गया। सो हम, हमारे पास दो चीज़ें, 80 सेंटीमीटर, 80 सेंटीमीटर, इन दोनों में से कोई एक सही होगा, लेकिन क्या है कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस, सवाल ये है। The correct answer is going to be your convex lens. Convex lens he use होता है कब, जब एक मायोपिया से पीड़ित एक आदमी को मतलब चश्मा पहनाया जाता था, मतलब जिसको मायोपिया होता है उसको कॉन्वेक्स लेंस पहनाया जाता है, और जिसको, अ, वो मायोपिया एंड, मुझे दूसरा नाम ये नहीं याद आ रहा, सॉरी फॉर दिस, बट हाँ मायोपिया के लिए कन्वेक्स लेंस यूज़ होता है। Next, an oscilloscope is an instrument which allows us to see the waves produced by. Oscilloscope एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है, जनरली इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स वगैरह रहते हैं, वो देखते हैं ऑसिलोस्कोप क्या होता है क्या नहीं होता है, ये क्या वेव प्रोड्यूस, जो वेव वो प्रोड्यूस करता है, ठीक है, वो कौन से मतलब कि उस मतलब सिग्नल कौन सा रहता है जिस, जिसकी वो वेव प्रोड्यूस करता है। So the correct answer for this is wave produced by sound को ऑसिलोस्कोप दिखाता है, वेव प्रोड्यूस्ड बाय साउंड को ऑसिलोस्कोप दिखाता है, ठीक है। तो एक इंस्ट्रूमेंट है जो वेव प्रोड्यूस बाय साउंड को इंडिकेट करता है, और ये क्या करता है, साउंड को लेता है और कन्वर्ट करता है उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में। साउंड को कन्वर्ट करेगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल में ताकि वो डिस्प्ले हो सके कहाँ पर, ऑसिलोस्कोप में। The atomic theory of matter was first proposed by, the correct answer is going to be your John Dalton. John Dalton ने सबसे पहले एटॉमिक थ्योरी को प्रपोज किया था। ये, आ, आ, वाटरमेलन मॉडल एंड ऑल, ये सब चीज़ें अगर आपको नहीं पता है सो उसके बारे में मैं लेक्चर ले आ सकता हूँ, बट उसके लिए आप लोग कमेंट करेंगे तभी मैं लेकर के आऊँगा, because I don't want to waste my energy for those people who are not even serious, unless or until if you watch this particular whole series, if you have any sort of doubt, if you want me to push my own limit, you need to push your own limit. अगर आप लोग अभी तक ये देख रहे हैं, अगर आप, uh, लाइक नहीं करें वीडियो को, and if you are not even, uh, commenting it down whether you like this particular series or not, आपका कोई कमेंट कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है, so that, uh, that depicts that you are not serious at all. If you are serious and if you want me to go beyond my own limit, then you have to you know comment it down that you want this particular thing, then only I can help you. Okay, next, the rate of change of momentum of a body. Obvious बात है, न्यूटन सेकंड लॉ के हिसाब से the rate of change of momentum of body is equals to your force. F is equals to क्या होता है, M V. M V, the multiplication of mass and velocity is called as your momentum. Before X-ray examination, color X-ray of the stomach, patient are given a suitable salt of barium, because barium salt को क्यों दिया जाता है, बेरियम खाने को क्यों दिया जाता है, क्योंकि बेरियम क्या करता है, बेरियम एब्जॉर्ब कर लेता है। यहीं के एब्जॉर्ब का, हाँ, barium is a good absorber of X-ray and help stomach appear clearly. ये बहुत ही important है, ये भी काफ़ी सारे एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। Next, two identical piano wires have the same fundamental frequency when kept under same tension. मतलब आपके पास दो पियानो वायर हैं, इन दोनों पियानो वायर्स को मैंने क्या किया, मैंने, अ, अटैच कर दिया और सेम फ्रीक्वेंसी के। So what happen, uh, if the tension of one of the wire is slightly increase and both of the wire are made to vibrate simultaneously. अगर इसका थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया जाएगा और इसका थोड़ा सा, अ, टेंशन, इसका टेंशन थोड़ा इंक्रीज कर दिया जाएगा और साथ में दूसरे वाले और पहले वाले का जो मटेरियल है वो सेम होगा। इस फिनोमिना को कहते क्या है? क्वेश्चन ये था, इस फिनोमिना को कहते क्या है?
इस फिनोमिना को जनरली कहते हैं हम लोग रेजोनेंस कहते हैं। इस फिनोमिना को हम लोग क्या कहते हैं, रेजोनेंस कहते हैं। इस ये क्वेश्चन में मैं थोड़ा आधा अधूरा ही आया है, मैंने प्रेजेंटेशन बनाया था but due to import and export कुछ चीज़ें मिसिंग है, so sorry for this particular inconvenience. ये क्वेश्चन मैं अगले सीरीज में पूरा का पूरा लेकर के आऊँगा। Next, rheostat is the name of variable resistance. Rheostat आप लोगों ने, अ, स्कूल्स के लैब्स वगैरह में यूज़ किया होगा। कुछ इस तरीके का डिवाइस रहता है जहाँ पर कॉइल्स लग, लगी रहती हैं। यहाँ पर आप एक पर्टिकुलर इंडिकेटर रहता है जिसको आप मूव कर सकते हैं इधर से उधर, जो कि आपके रेजिस्टेंस को वेरी करता रहता है। What is the full form of ASLV? The correct answer is Augmented Satellite Launching Vehicle is called as ASLV. The image formed on the cinema screen is an example of real image. Obvious सी बात है, वो पूरा का पूरा क्या होता है, रियल इमेज रहता है। Next, next, okay, magnetic effect around a wire is due to current flowing through it. Obvious सी बात है, करंट और, uh, मैग्नेटिक फील्ड ये आपस में कहाँ परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ट्रैवल करते हैं, ये सब चीज़ें भी आप लोगों को पता होनी चाहिए कि करंट जो फ्लो होता है और मैग्नेटिक फील्ड जो होता है, ये दोनों की डायरेक्शन क्या होती है, they are always perpendicular to each other. ये आपका, आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी पढ़ी होगी, वहाँ पर ये चीज़ था। Who discover the magnetic field of current? The correct answer is Oersted. Oersted की एक्सपेरिमेंट से पता लगा था कि, mm, मैग्नेटिक फील्ड ऑफ करंट क्या होती है। बाद में चल करके लेंज लॉ वगैरह आए थे, लेंज लॉ में, अ, मैग्नेट वगैरह को मूव किया गया था कॉइल वगैरह में, वो चीज़ें सेपरेट है। Oersted was the first scientist to, uh, to detect it. An electromagnet consist of a long coil of insulated copper wire wound on a soft, कौन सा कोर होता है उसका, कौन सा कोर होता है, कोर मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट में क्या होता है, एक कोर होता है और उसके ऊपर क्या होता है, काफ़ी सारे वायर्स ऐसे लपेटे जा, लपेटे गए होते हैं, ठीक है, और वो भी कौन सा, इंसुलेटेड वायर्स रहते हैं। सो, जो कोर रहता है, the correct answer is going to be your iron core. कौन सा रहता है, iron core. Okay, so this completes more than your 50 plus question, I think so. जहाँ तक मेरी उम्मीद है, अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया सो प्लीज़ मेक श्योर करिए लाइक करिए, और अभी तक अगर मेरे साथ बने हुए हैं, अभी तक अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेक श्योर करिए कमेंट करिए। जब तक आप लोग कमेंट नहीं करेंगे, मैं बार बार आप लोगों को कमेंट करने को क्यों कहता हूँ, मुझे तो पता लगे कि भाई मैं जिस डायरेक्शन में पढ़ा रहा हूँ, जैसा पढ़ा रहा हूँ, या जैसे मैं mcq लेकर के आ रहा हूँ, whether, uh, they are, uh, they are helping you out in your preparation journey और नॉट। अगर ये नई प्रिपरेशन जर्नी में काम आ रहा है, सो मैं जिस डायरेक्शन में काम कर रहा हूँ वो, वो डायरेक्शन फिर गलत होगी। पर मेरी पूरी कोशिश ये है कि मैं स्टूडेंट को उस तरीके से गाइड कर पाऊँ ताकि वो अपने लाइफ और अपने करियर में बेहतरीन तरीके से परफॉर्मेंस दे पाए। सो, मैं वापस से आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, अनुरोध करता हूँ कि प्लीज़ मेक श्योर करिए कमेंट करिए, like this particular video just to show that you are with me, just to show that you are a very serious student and just to show that, uh, that you really want, uh, something to achieve in your life. Thank you so much for watching. Have a very good day, have a very good preparation journey. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।